हेलो गाइस, कैसे हो सभी? I hope कि सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों काफ़ी भाइयों के comment आ रहे थे कि भाई आपका चैनल अभी तक मोनेटाइज हुआ कि नहीं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूं। दोस्तों आज से चार पाँच दिन पहले ही मेरा यूट्यूब का क्राइटेरिया कंप्लीट हो चुका था और मैंने उसे दो तीन दिन पहले Monetization के लिए अप्लाई भी कर दिया था। लेकिन दोस्तों टू स्टेप वहाँ पे एरर आ चुका था। उसकी वजह है कि मेरा आज से चार पाँच साल पहले एक और youtube channel था और उसका भी एक एडसेंस था। ये सभी को आपको पता ही होगा कि एडसेंस एक इंसान का बस एक ही बार बन सकता है। तो दोस्तों मेरे साथ यही प्रॉब्लम्स आ रही थी, उसका पासवर्ड वगैरह भी मैं सब कुछ भूल चुका था। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे ध्यान भी नहीं दिया कि मेरा पहले भी एक एडसेंस अकाउंट है और मैंने नया एडसेंस अकाउंट वहाँ पे क्रिएट कर दिया, वो भी अपने ही नाम से। तो दोस्तों वहाँ पे एरर लिखा हुआ आ गया। उसके बाद मैंने अपने छोटे भाई के नाम से एडसेंस बनाया और उसे लिंक किया है, लेकिन वो अभी भी दो तीन दिन से इन प्रोग्रेस में ही चल रहा है। तो दोस्तों मैंने सोचा जो प्रॉब्लम्स मुझे हुई है वो मेरे किसी भाई को ना हो, इसलिए मैंने इस टॉपिक पर एक वीडियो बनाया। तो दोस्तों वीडियो में बताते हैं आगे क्या क्या प्रोसेस मैंने किया था। तो वीडियो शुरू करने से पहले अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि मैं इस चैनल पे ऐसे ही यूजफुल कंटेंट आपके लिए लाता रहता हूं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
तो गाइस हम आ चुके हैं अपने वाई टी डी स्टूडियो के अंदर। तो दोस्तों यहाँ पे आपको मैं दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखिए दोस्तों, hello Mahesh Kumar, apply to the YouTube partner program. दोस्तों यहाँ पे अप्लाई नाउ का ऑप्शन भी आ चुका है। यहाँ पे मुझे बोला गया है कि आप पार्टनर प्रोग्राम ज्वाइन कर सकते हैं। देखिए दोस्तों यहाँ पे मेरा क्राइटेरिया कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पे वन के सब्सक्राइबर चाहिए थे और मेरे पंद्रह सौ इकतीस हो चुके हैं और चार हज़ार घंटे का वॉच टाइम चाहिए था, यहाँ पे चार हज़ार अड़तालीस घंटे का हो चुका है। तो चलिए चलते हैं क्रोम ब्राउज़र के अंदर।
उसके बाद आपको youtube डॉट कॉम ओपन करना है और अपने my channel के लोगों पे क्लिक करके my channel पे क्लिक कर देना है। उसके बाद ऐसा इंटरफेस आएगा, यहाँ पे आपको कस्टमाइज चैनल पे क्लिक करना है और यहाँ से Monetization के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे हमारा अप्लाई का ऑप्शन आ चुका है। अब हम यहाँ से Monetization के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो गाइस जैसे ही आप अप्लाई नाउ पे क्लिक करेंगे आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। तो दोस्तों यहाँ पे ये तीन स्टेप कंप्लीट करने पड़ते हैं। तो चलिए हम पहले वाले पे क्लिक करते हैं। यहाँ पे आपको दिखेगा स्टार्ट का ऑप्शन, तो चलिए इसी पे क्लिक करते हैं। उसके बाद यहाँ पे ऐसा इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आपको ऊपर की ओर स्लाइड करना है और जो ये लिखा हुआ है आप पढ़ भी सकते हैं, नहीं तो आप बिल्कुल नीचे की ओर आकर I accept the base term इसी पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ से एक्सेप्ट टर्म पे क्लिक करना है। उसके बाद ये पहला स्टेप कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ पे डन लिखा हुआ आ जाएगा। अब आपको आना है स्टेप टू पर, sign up up for Google AdSense. यहाँ पे आपको स्टार्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आपको दिखेगा step two, you will be redirect to AdSense to complete the step.
दोस्तों यहीं पे आपको ध्यान देना है, अगर आपका पहले से कोई एडसेंस अकाउंट है तो यहाँ पे येस पे क्लिक करना है, अगर नहीं है तो नो पे क्लिक करना है और कंटिन्यू कर देना है। उसके बाद आपके सामने थोड़ा लोडिंग लेगा। लोडिंग लेने के बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आपको वो जीमेल सेलेक्ट करना है जिससे आप एडसेंस बनाना चाहते हैं। उसके बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। यहाँ पे गूगल एडसेंस ओपन हो रहा है। ओपन होने के बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। यहाँ पे दिखेगा your website और नीचे दिखेगा get more out of AdSense. तो दोस्तों यहाँ पे ये बोल रहा है एडसेंस से जुड़ी हुई कोई भी जानकारी लेना चाहते हैं तो यहाँ पे यस पे क्लिक करना है, नहीं तो नो पे। मैं यहाँ पे यस पे क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद select your country of territory, यहाँ पे आपको इंडिया सेलेक्ट कर लेना है। तो चलिए मैं भी यहाँ से इंडिया ही सेलेक्ट कर लेता हूँ। I love my India. तो दोस्तों मैं यहाँ पे इंडिया ढूंढ लेता हूँ। तो देखिए इंडिया, ये रहा इंडिया। तो दोस्तों मैंने यहाँ से इंडिया सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद आपको ऊपर की ओर सेलेक्ट करना है और नीचे आपको ऐसा इंटरफेस दिखेगा। यहाँ पे आप चाहें तो इसे पढ़ भी सकते हैं, नहीं तो यहाँ पे यस पे क्लिक करना है और यहाँ से क्रिएट अकाउंट पे क्लिक कर देना है। तो चलिए मैं भी यहाँ से यस पे क्लिक करता हूँ और क्रिएट अकाउंट पे क्लिक कर देता हूँ। तो दोस्तों उसके बाद यहाँ पे ये थोड़ा लोडिंग लेगा और उसके बाद ये साइट यहाँ पे ओपन होगी। तो चलिए इसे थोड़ा ओपन होने देते हैं। ओपन होने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो दोस्तों यहाँ पे आपको अपनी पूरी डिटेल्स देनी है, जैसे कि आपका नाम, आपका एड्रेस। तो चलिए मैं यहाँ पे अपनी डिटेल्स भर लेता हूँ। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे अपनी डिटेल्स भर ली है। उसके बाद यहाँ से सबमिट कर देना है। सबमिट करते ही ये थोड़ी देर के लिए लोडिंग लेगा। चलिए इसे लोडिंग लेने देते हैं। उसके बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। ये यहाँ पे बोल रहा है कि थोड़ी ही देर में आपको यूट्यूब स्टूडियो में डायरेक्ट कर दिया जाएगा। तो देखिए दोस्तों हमें यहाँ पे डायरेक्ट कर दिया गया है। तो देखिए दोस्तों हमारा टू स्टेप जो था वो इन प्रोग्रेस में चला गया है। दोस्तों अब गूगल टीम हमारे एडसेंस अकाउंट को अच्छी तरह से रिव्यू करेगी और इसे अच्छी तरह से जांचेगी। तो दोस्तों इस जांच में कई दिन लग सकते हैं। उसके बाद आपको एक निर्णय ईमेल करेगी। उसके बाद आपका ये तीसरा स्टेप अपने आप स्टार्ट हो जाएगा और आपका चैनल रिव्यू में चला जाएगा। तो दोस्तों मेरा ये टू स्टेप एरर हो चुका था क्योंकि मेरा पहले से ही एक ऑलरेडी एडसेंस अकाउंट था, उसी की वजह से ये एरर आ चुका था। इसलिए मैंने अपने छोटे भाई के नाम से नया एडसेंस बनाया और उसे यहाँ से लिंक किया। दोस्तों अभी तो हमारा स्टेप टू ही इन प्रोग्रेस में चल रहा है, देखते हैं आगे क्या होता है। तो दोस्तों वो सब हम आपको अगले वीडियो में बताएंगे। तो दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, क्योंकि हम इस चैनल पे ऐसे ही यूज़फुल कंटेंट आपके लिए लाते रहेंगे।